उप महापौर पुनीत कर्नावट जी के साथ इस समय हम बैठे हैं, बात करेंगे नगर निगम ग्रेटर का जो 3/4 कार्यकाल पूरा हो चुका है, अब 1/4 बचा है, कैसा उनका कार्यकाल रहा और आगे क्या कुछ अब उनकी कार्य योजना है। सर, पहले तो बहुत बहुत बधाई, सक्सेसफुली और थोड़ा बहुत ऊंच थोड़ा बहुत नीच करके 3/4 कार्यकाल तो पूरा हो चुका है, और क्या कुछ इस जो कार्यकाल पूरा हुआ है उसमें उपलब्धियां क्या रहीं और क्या ऐसी चीज़ें रहीं जो आने वाले 1/4 जो कार्यकाल बचा है उसमें करना चाहेंगे?
देखिए, मेरा शुरू से मानना है कि नगर निगम सेवा का माध्यम है। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप आम जनता के साथ निरंतर कनेक्ट में होते हैं, उनके साथ आपका निरंतर जुड़ाव होता है और उनकी समस्याओं के साथ आप रोज़ रूबरू होते हैं। हर रोज़ हमारे लिए कुछ सफलताओं की बात होती है, कुछ असफलताओं की बात होती है, लेकिन पिछले 3/4 कार्यकाल में मुझे इस बात का विश्वास है कि जयपुर ग्रेटर ने अपनी भूमिका को ठीक ढंग से निभाया है। आप सबको पता है कि हमने बहुत एडवर्स कंडीशन में काम शुरू किया। कांग्रेस की सरकार ने पॉलिटिकल मोटिव से जयपुर को दो हिस्सों में बांटा, जो अव्यवहारिक भी था और डेमोक्रेसी के अगेंस्ट भी था। किसी शहर की आत्मा एक होती है, सोल एक होती है, उसको आप दो हिस्सों में नहीं बांट सकते। आप गोविंद देव जी और मोती डूंगरी को अलग अलग करके कैसे देख सकते हैं? मैं नहीं समझता कि <clears throat> कोई भी समझदार आदमी <clears throat> ऐसा कोई निर्णय ले सकता होगा। फिर 66% से ज़्यादा एरिया हमारे पास था, 1/3 एरिया हेरिटेज के पास था। संसाधनों का बंटवारा किया उल्टा, पर उसके बावजूद भी क्योंकि जयपुर की जनता ने हमारे को आशीर्वाद दिया तो ये हमारी जिम्मेदारी थी कि हम उनके लिए बेहतर कार्य करते। और मुझे इस बात का सुकून है, संतोष है कि हमने इन 3/4 कार्यकाल में जयपुर की जनता को एक बेहतर नगर निगम देने की कोशिश की। तमाम एडवर्स कंडीशन में काम करते हुए, तमाम एडवर्स गवर्नमेंट के का जो रवैया था कांग्रेस सरकार का, उसके कारण आज जब हमारा 1/4 कार्यकाल बचा है तो हमारे सामने ये चुनौती है कि हम इस 1/4 कार्यकाल को इतना बेहतर बनाएं कि जो कुछ कमी हमारी 3/4 कार्यकाल में रह गई उसको हम पूरा करें। आज हम बहुधा कहते हैं कि डबल इंजन की सरकार की बात करते हैं। मैं कहूँगा कि जयपुर इस ग्रेटर इस दृष्टि में सौभाग्यशाली है कि यहाँ असल में ट्रिपल इंजन की सरकार है। केंद्र में माननीय मोदी जी की सरकार है, तो यहाँ भजन लाल जी की सरकार है, तो जयपुर ग्रेटर में भारतीय जनता पार्टी का बोर्ड है। और इसीलिए हम इस बचे हुए 1.25 साल का उपयोग एक शानदार जयपुर बनाने की फाउंडेशन के रूप में रखें, एक स्मार्ट जयपुर बनाने के रूप में रखें, अपनी विरासत को संभालते हुए जयपुर को एक मॉडर्न डेवलप सिटी के रूप में उसका आगाज करें। ये समय हमारे लिए बहुत उपयोगी है और हर दिन महत्वपूर्ण है। ये सोचकर जब हम काम करेंगे तो निश्चित रूप से हम एक अच्छे शहर की कल्पना के साथ, एक अच्छे शहर की फाउंडेशन के साथ अपने कार्य को पूरा कर पाएंगे।
सर, 3/4 कार्यकाल में बात करें, जैसा कि आपने भी बताया कि एडवर्स कंडीशन आपको मिली थी, लेकिन उसके बाद भी जयपुर को साफ, स्वच्छ और सुंदर दिखाने के लिए कई सारे नवाचार हुए, कई कदम उठाए गए। लेकिन एक सबसे बड़ी अगर हम कोई बात अगर हम करें तो जब दो हिस्सों में नगर निगम को बांट दिया गया, जैसा कि आपने भी बताया कि 66% आपके पास में था, ऐसे में इस नगर निगम ग्रेटर को संभालने में कांग्रेस शासनकाल में और अब क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का शासन है और अब बोर्ड भी भाजपा का है, तो जो एक सबके ज़बान पर जो एक बात थी बीजेपी गवर्नमेंट बनने के बाद कि अब शायद स्वच्छता सूचकांक में जयपुर को कोई स्थान मिल सकता है, उसके लिए आगे आने वाले समय में क्या कुछ कार्य योजना है,
निश्चित रूप से नगर निगम की प्राइमरी ड्यूटी स्वच्छता को लेकर है और स्वच्छता सूचकांक में हमारा पुराना प्रदर्शन ऐसा नहीं है जो हमको ज़्यादा उत्साहित करता हो या जिस पर हम अपनी पीठ थपथपा सकते हो, लेकिन आने वाले समय में हम एक बेहतर स्वच्छ शहर की तरफ बढ़ें, इसकी एक कार्य योजना हमारी है जिस पर हम काम भी कर रहे हैं। और मैं कहूँगा कि जब से सरकार का परिवर्तन हुआ तो आप आज हमारे को कमिश्नर के रूप में यहाँ रुक्मणी रियाड़ हैं तो अभिषेक सुराणा हेरिटेज में हैं, दोनों एक बेहतर ऑफिसर हैं, ऑनेस्ट ऑफिसर हैं, यंग ऑफिसर हैं, एनर्जेटिक हैं और उनका भी मन नगर निगम को एक बेहतर स्थिति में लाने के लिए मैं लगातार दोनों से संपर्क में हूँ और दोनों के साथ एक बेहतर कोऑर्डिनेशन के साथ हेरिटेज और ग्रेटर दोनों मिलकर जयपुर को स्वच्छ शहर की रैंकिंग में सुधार के साथ प्रस्तुत कर सके, ये हमारा लक्ष्य भी है और हमारा संकल्प भी है।
क्या रैंकिंग आप अभी के हिसाब से सोच पा रहे हैं?
देखिए, क्या होता है कि आप लोग ये पूछते हैं और लीडर बड़े ज़ोर शोर से कह देते हैं कि हम इंदौर बना देंगे, हम सूरत बना देंगे। मैं ऐसा कोई भी कथन आपको नहीं करने वाला हूँ। हम अपनी रैंकिंग का सुधार करते हुए और इसको अगर हम अंडर 20 भी लेकर आए जयपुर को, तो मैं ये मानूंगा कि हमने एक इस दिशा में बेहतर कदम बढ़ाया है। और ये तो हर साल स्वच्छता का अभियान होता है और स्वच्छता की रैंकिंग होती है, तो ये रैंकिंग अब की बार अगर 20 के अंदर आई तो अगली बार 10 के अंदर भी आएगी और हम 5 के अंदर भी आएंगे निश्चित रूप से। इसमें नगर निगम का प्रशासन, नगर निगम के जनप्रतिनिधि और आम जन जयपुर की आम जनता की भी उतनी ही सहभागिता आवश्यक होगी। उन्हें भी अपने जयपुर को स्वच्छ रखने के लिए एक कृतसंकल्पित होना पड़ेगा, प्रण लेना पड़ेगा, हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करना पड़ेगा। हमारी गलती होने पर हमारे कान उमेटने का राइट उनके पास हमेशा है, लेकिन हमारे अच्छे किए हुए प्रयासों में उनका योगदान होना भी बहुत ज़रूरी है।
सर, आपने जनप्रतिनिधि, प्रशासन और जनता की बात करी, तो कहीं ना कहीं जनप्रतिनिधि जैसे आप हो गए, मेयर साहिबा हो गई, जनता हमेशा अपने आप को, अपने घर को, अपने घर के बाहर स्वच्छ रखने के लिए सराहना भी करी है ग्रेटर नगर निगम ने जो भी कदम उठाए, लेकिन कहीं ना कहीं एक जो छोटी सी कमी रह जाती है वो तमाम अच्छाइयों पे पानी फेर देती है। जैसे प्रशासनिक अधिकारियों की अगर हम बात कर लें, वो एक बहुत बड़ी चुनौती है, कई बार सुनवाई नहीं हो पाती, इस वजह से कई ऐसी चीज़ें जो अधूरी रह जाती हैं। तो क्या प्रशासन पे थोड़ी लगाम लगाने की आपने सोची है आने वाले 1.25 साल में?
देखिए, मेरा इसमें बहुत स्पष्ट मानना है कि सभी को अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन ईमानदारी के साथ करना होगा। कोई अगर ईमानदारी से कार्य कर रहा है तो किसी पे एहसान नहीं कर रहा है, ये उसकी ड्यूटी है, वो ईमानदारी से कार्य करे। नगर निगम ऐसा क्षेत्र है, ऐसा विभाग है जहां काम करने वाले हर अधिकारी को स्पष्ट होना चाहिए कि यहाँ ब्यूरोक्रेसी से ज़्यादा यहाँ संवाद की आवश्यकता है, यहाँ लोगों के साथ मिलकर काम करने की आवश्यकता है। ये लाल फीताशाही का यहाँ कोई स्थान नहीं है, भ्रष्टाचार का तो बिल्कुल स्थान नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरीके से जीरो टॉलरेंस पर काम करेगी करप्शन के अगेंस्ट। और मैं मानता हूँ कि हमारी कमिश्नर जो हैं वो एक बेहद काबिल ऑफिसर हैं, ऑनेस्ट ऑफिसर हैं, विजनरी ऑफिसर हैं। उनसे सीख कर उनके नीचे काम करने वाले प्रशासनिक अधिकारियों को भी अपना रवैया सुधारना चाहिए। जो अच्छा काम करेंगे हम उनके साथ खड़े हैं, उनको सहयोग करेंगे। जो अच्छा काम नहीं करेंगे वो इतना बड़ा राजस्थान है, अपना स्थान वो स्वयं ढूंढ सकते हैं, हम उसमें भी उनकी मदद करेंगे।
सर, नगर निगम ग्रेटर ने कई सारे नवाचार के लिए, भले वो RRR वाली पहल हो या फिर जो अतिक्रमण जो हटाए गए कमिश्नर के नेतृत्व में, साफ सफाई की ओर ध्यान दिया गया। अब आने वाले 1.25 साल में वो ऐसे कौन से काम हैं जो आपने लिस्ट डाउन कर रखे हैं कि ये काम होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं?
देखिए, कामों की तो बड़ी लंबी फेहरिस्त है, पर मैंने आपको कहा कि ये 1.25 साल एक सुंदर और बड़े मजबूत शहर की नींव डालने का साल का समय होगा। <clears throat> जन सहयोग से हम बहुत सारे काम करना चाहते हैं। नगर निगम के पास बड़ी संख्या में सामुदायिक केंद्र हैं। सामुदायिक केंद्र बहुत प्राइम लोकेशन पर हैं, उनकी बड़ी बड़ी असेट्स हैं, उसका एक बेहतर उपयोग हो। सामुदायिक केंद्र कोई गरीब आदमी के घर पर विवाह या बर्थडे बनाने जितनी जगह नहीं होनी चाहिए, उसका शुल्क कम से कम रखा जाए, लेकिन उसकी सुविधाएं बढ़े। ये सुविधाएं तब बढ़ेगी जब इसमें हम पब्लिक या प्राइवेट पार्टिसिपेशन लेकर आएंगे। तो उसके ऊपर मैं काम कर रहा हूँ, आपको निश्चित रूप से आने वाले समय में उसका परिणाम दिखेगा। अभी हमने 2 मोक्षधाम इस दृष्टि से डेवलप किए हैं। एक तो लाल कोठी मोक्षधाम है, यहीं जो अपने पड़ोस में है। यहाँ पर SS Bhandari साहब चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, उनके फैमिली ट्रस्ट ने 60-70 लाख रुपए खर्च करके क्रिमेशन हॉल बनाया है, जो इलेक्ट्रिक क्रिमेशन हॉल है, गैस का क्रिमेशन हॉल है, एक एयर कंडीशन हॉल लोगों के लिए बैठने के लिए बनाया है। और अभी हाल ही में हमने B2 bypass Maheshwari समाज को दिया है, जिन्होंने हमसे वादा किया है कि वो 5 करोड़ रुपए लगाकर उस पूरे मोक्षधाम का कायाकल्प करेंगे। उसकी DPR बन रही है, मैं उनसे लगातार संपर्क में हूँ। ऐसे ही मैं आपके इस चैनल के माध्यम से भी आह्वान करूँगा कि और भी सामाजिक संगठन, और भी समाज, और भी व्यापारिक संगठन, बड़ी इंडस्ट्रीज आगे आएँ। वो हमसे अगर कोई भी बड़ा पार्क, बड़ा सामुदायिक केंद्र, मोक्षधाम जो अगर चाहेंगे तो हम उनको सर्च देंगे और उनके साथ मिलकर उसको एक बेहतर और सुंदर स्थान बनाने के रूप में विकसित करेंगे। साथ ही साथ सेकेंडरी ट्रांसपोर्टेशन मेरे लिए हमेशा चिंता का विषय रहा है। हमारा डोर टू डोर कलेक्शन बेहतर होने लग गया। <clears throat> मैंने आपको पता है कि जब उसका डोर टू डोर कलेक्शन का के साथ साथ पैसों का कलेक्शन शुरू हुआ तो उसका विरोध हुआ, पर मैंने हिम्मत के साथ कहा और मुझे खुशी है इस बात की कि जयपुर की जनता ने मेरी अपील को स्वीकार किया। आज 70, 75, 80% तक हमारा कलेक्शन वहाँ से आ रहा है और उसके माध्यम से हम आप डोर टू डोर कलेक्शन में तो हम सेटिस्फैक्ट्री काम कर रहे हैं, मैं ऐसा कह सकता हूँ। सेकेंडरी ट्रांसपोर्टेशन अभी भी एक बड़ी चुनौती हमारे लिए है। उसमें रिफ्यूज कॉम्पैक्टर्स और दूसरी मशीनरीज का इस्तेमाल करते हुए उसको बेहतर बनाएंगे, क्योंकि SBM स्वच्छ भारत मिशन का एक बेसिक प्रिंसिपल है, waste should be handled once. एक बार जब हमने आपके यहाँ से कचरा ले लिया तो हमें फिर उसको डिस्पोज ऑफ करने तक ज़मीन पर दोबारा नहीं गिरना चाहिए। इसलिए गीला कचरा और सूखा कचरा ये भी लोग अलग अलग कर कर हमें देंगे, जिसकी जागृति आ रही है। एक NGO ने भी इस बारे में हमारे साथ काम करना शुरू किया है। रुक्मणी जी खुद उस NGO को लेकर आई हैं और बिना किसी कोई पैसा लिए बिना वो हमसे काम कर रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग अब हमारे साथ जुड़े हैं, जिसमें मुझे लगता है कि आने वाले समय में हम जयपुर को स्वच्छ शहर के रूप में लोगों के सामने प्रस्तुत करने में सफल होंगे।
मुझे याद पड़ता है, हालांकि इस बात को शायद 3 महीने से ज़्यादा का समय हो गया, डोर टू डोर कचरे का संग्रहण तो हो रहा है, लेकिन आपसे हमारी बात हुई थी तब उस समय ये चर्चा हुई थी कि जो रिसाइकल्ड करने की या उस कचरे को डिस्पोज ऑफ करने की, ताकि वो कचरा बाद में काम आ सके, ऐसी कुछ मशीनों की कुछ आपने बात कही थी कि वो 1 या 2 मशीनें तो हैं और मशीनें हम मंगवाएंगे या हमारे प्लान में है, उसको लेके कहाँ तक आगे बढ़े?
नहीं, हमारे यहाँ पर ऑलरेडी दो बड़े प्लांट इसके लिए काम कर रहे हैं और दोनों प्लांट बिल्कुल अल्ट्रा मॉडर्न प्लांट हैं। हमारे यहाँ पर कचरे का जो जनरेशन है, जो प्रोड्यूस हो रहा है, वो 1600-1700 टन है और उनकी कैपेसिटी 900 टन है। उसे हमें बढ़ाना है या उसकी जगह एक और नए प्लांट को हम प्लान कर सकते हैं, उसके ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। ऐसे ही C&D waste का जो प्लांट है, कंस्ट्रक्शन एंड डिमोलिशन वेस्ट का, उसके ऊपर भी काम हो रहा है, वो भी जल्दी काम करना शुरू कर देगा। बायोमेडिकल वेस्ट जो हॉस्पिटल से आता है, उसका भी एक नया प्लांट और लेकर आने की हम तैयारी कर रहे हैं। मैंने कमिश्नर साहब को कहा है कि उसके ऊपर वो वर्किंग शुरू करें। तो डेफिनेटली ऐसे बहुत सारे प्रयास और बहुत सारे कदम हम उठाने जा रहे हैं जो जयपुर के लिए आवश्यक है। जयपुर को सुंदर, जयपुर की तो अपनी विरासत है। जयपुर सदैव ही ऐसा शहर रहा है जिससे दूसरे शहर रश्क करते रहे हैं। मेरा शहर वैसा ही शहर बना रहा है, ये मेरी जिम्मेदारी भी है और मेरा कर्तव्य भी है।
एक आखिरी सवाल है जो आपने स्टार्टिंग में भी कहा था कि मोतीडूंगरी गणेश जी और गोविंद देव जी को हम अलग अलग कैसे देख सकते हैं, तो क्या 1.25 साल के कार्यकाल के बाद या उससे पहले हम दोनों निगम एक होते हुए देख सकेंगे?
आप निश्चित मानिएगा, जयपुर में एक नगर निगम होगा, कोटा में एक नगर निगम होगा, जोधपुर में एक नगर निगम होगा। जो कांग्रेस सरकार ने पाप किया इन तीनों शहरों के साथ, उसको हम समाप्त करेंगे। किसी भी शहर की आत्मा को दो हिस्सों में नहीं बांटा जा सकता। कांग्रेस सरकार का पहले दिन से मोटिव इसी बात का था कि वो जयपुर, कोटा और जोधपुर में कभी भी चुनाव जीतने की स्थिति में नहीं थे, तो उन्होंने एक वर्ग विशेष के क्षेत्र को अलग करते हुए वहाँ पर बहुत छोटे छोटे वार्ड बनाकर एक उनका मेयर बन जाए, ये कोशिश की। ये कोशिश उनकी कामयाब भले ही रही हो, लेकिन इन तीनों शहर की जनता ने कभी उसको स्वीकार नहीं किया और उसका परिणाम है कि लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव में यहाँ तीनों जगह कांग्रेस को करारी हार मिली है।
सर, जब वापस से एक निगम हो जाएंगे तो जोन कुछ बढ़ेंगे?
नहीं, सब कुछ रीऑर्गेनाइज होगा, उसमें कोई बात नहीं है। बहुत छोटी यूनिट और बहुत बड़ी यूनिट, ये दोनों एडमिनिस्ट्रेटिवली गलत है। आप एक चीज़ का बहुत बड़ा विस्तार कर दें और एक चीज़ को बहुत छोटे छोटे हिस्सों में बांट दें, ये दोनों ही एडमिनिस्ट्रेटिवली फ्रूटफुल नहीं है। तो जब सारा परिवर्तन होगा तो उसको व्यवहारिक दृष्टि से देखेंगे और जितने आवश्यक होंगे जोन उतने आवश्यक रूप से बनेंगे, जितने वार्ड आवश्यक होंगे उतने वार्ड भी आवश्यक रूप से बनेंगे। और शहरी सरकार बहुत मजबूत सरकार बने, वास्तविक सरकार बने, इसकी हम पूरी चिंता भी करेंगे। मैंने पार्टी में भी अपना पक्ष रखा और मेरी पार्टी स्वयं ने भी अपने मैनिफेस्टो के समय ये सब स्पष्ट किया हुआ है।
ये थे हमारे साथ पुनीत कर्नावट जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि शहरी सरकार एक स्वच्छ और एक अच्छी सरकार बने, इसके जो प्रयास हैं वो लगातार जारी हैं और 1.25 साल का जो पीरियड जो बचा है उस 1.25 साल के बाद में जयपुर एक साफ, स्वच्छ और सुंदर शहर बनेगा। भले ही पहले 5 में ना आए, लेकिन पहले 20 में आने का पूरा प्रयास नगर निगम ग्रेटर की पूरी टीम कर रही है और आने वाले समय में जो दो निगमों का बंटवारा किया गया था वो दोनों निगम आपको वापस से एक मिलेंगे। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।